नमस्कार साथियों मैं आया हूँ आपके सामने फिर से एक ऐसा इंट्रेस्टिंग टॉपिक लेके जिसमें हम बात करेंगे इंडिया का क्या कांट्रिबूशन रहा था वर्ल्ड वर टू के अंदर इस टॉपिक को बहुत जादा नकार दिया जाता है लेकिन इसके बारे में ब 26 लाख लोग दिये हैं तुम्हारे सेना के अंदर वर्ल्ड वर टू में तुम्हारे इंट्रेस्ट के लिए लडने के लिए हमारे लिए तो कुछ थाई नहीं उसमें इसके अलावा हमने इंबर स्टील ऑईल ट्रांसपोर्टर हर एक लोग हर एक जगह पे तो कांट्रिबू हो जाता अब वो चाहे माने चाहे मत माने लेकिन कुछ ऐसे जगाएं हैं कुछ ऐसे लोग हैं जो मानते हैं कि इंडिया का कॉंट्रिबूशन क्या रहा है वर्ल्ड वर टू में अब उसी के अंदर नियू यॉर्क टाइम्स इस विश्व का और उस समय का सबसे वन अब दे नियूस ऐजन्सी जिसने 1918 के अंदर वर वर वड के अंदर इंडिया के contribution के बारे में लिखा कि इंडिया को जो भी चीज चाहिए वो हम को दे देना चाहिए क्योंकि इंडिया के प्रोडॉक्ट्स के बगेर ना हम कभी वर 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 वन जीती नहीं सकते थे और यही सेम चीज वो World War 2 के बार में भी बोलता है, इसके अलावा यहाँ पर एक उन ही के field marshal होते हैं, cloud, जो बोलते हैं कि भाई World War 1 और World War 2 में अगर इंडियन नहीं होते हैं तो UK का नामू निशान ही मिट जाता, यहाँ तक कि छोड़िये इस दुनिया का सबसे racist आदमी, जो UK का था, that is the Winston Churchill, वहाँ का प्राइम मिनिस्टर वो तक बोलता है कि इंडिया का contribution, इंडिया के soldiers का contribution World War 2 में बहुत जादा था, अब इतने लोग बोल रहे हैं, अब मैं भी यह चीज़ क्यों बोल रहा हूं कि इंडिया का contribution बहुत जादा था, डेटा तो अपने बाद में देख लेंगे, बट यहाँ पर देखते हैं कि क्या अगर इंडियन नहीं आते इनको बचाने, तो क्या UK परिश हो जाता क्या सही में, तो उसी बारे में अब भी अपने बात करते हैं कि असल माइने में क्या दशा थी United Kingdom की, देखें, 1939 में तो युद्र चालू कर दिया इनोंने, that is, Hitler ने and Allied Powers ने, अब अंग्रेजों ने हमसे बगेर पूछे, यहां पर इंडिया का भी साथ बोल दिया कि इंडिया इस आगे बढ़ूँगा, तुम वहां कोने में रहो और एक-एक को चुन-चुन के मारूँगा, ऐसा हिटलर आगे बढ़ रहा था और मारते जा रहा था सब को, और कुछ को बस जाने दिया हिटलर ने जान बूझके ताकि यह न्यूज दूसरी जगे पता चले, इसके अलावा, हिटलर क्या कर रहा था? उनके हेटकोर्टर्स के अपर हर एक जगा बॉम बरसा रहा था और यह लोग ब्रिटिश सोल्जर्स थे यह लोग भाग रहे थे भाई वहां से, इनकी दशा इतनी कराब हो गई कि इन्होंने खुद के ही आर्मी के कंटोनमेंट में चोरी करना शुरू कर दिया ट्रकों का, खानों का और समानों का, इनके खुद के foreign office के सबसे वरिष्ट अधिकारी बोलते हैं कि भाई हमारी जो सैनिक है न कुरे दुनिया के अंदर हमारा मजाग बना के रख दिया है ब्रिटिश आर्मी का इन्होंने 25,000 सैनिय बल था जैपनीज का और वन थर्ड ये वन थर्ड थे ब्रिटिश आर्मी का त कि हमारे पास कुछ नहीं हमारा तो ट्रेनिंग ही एकदम फिजूल है तो इस टाइम पे इंडिया आया इनका लाइफ सेवियर बनके लाइफ बोट के जैसा इंडिया और इनको नाव में बिठा के पानी के किनारे पर लेके चला गया और तो भी ये लोग इतने बेहुदा है कि हमारे contribution को ये नज़र अंदास कर देते हैं मतलब शरम भी नहीं रखा है इनों ने अब इसके अलावा point ये है कि हमा कि हमने इंडियान ने ब्रिटिश आर्मी को लगब 26 लाक सैनियबल दिया तो क्या हमने voluntarily दिया कि क्या हमसे जबदस्ति करवाया गया देखे 1939 में अंग्र आर्मी का स्ट्रेंथ 10 लाक हो जाता है और 1942 तक हमने लगबग 25 लाक लोग अल्रेडी दे चुक है 1942 से 1944 तक हमने 25 लाक दे दिया इनको अब इतना जादा स्ट्रेंथ आर्मी जो इनका बढ़ गया था इंडिया से क्या लोगों ने जान बूच के मतलब अपने मन-मर्जी से आ करना गायी और पैसा तो चाहिए घरचलाना है सबको तो वह घर चलाने के लिए लोगों ने क्या-क्या आनलिस्ट करना शरू कर दिया इसके अलावा अंग्रेजों की बेहुदी देखो कि इन लोगों ने अलावा बहुत सारे ऐसे जगहे था जहां पर इन्हों ने पानी रो कि वो लोग अपने लोगों को अर्मी के अंदर एनलिस्ट करवा हैं लोगों को नंगा करवा जाडीहों में जब तक उन्हों नहीं बोल दिया कि हम मतलब इस लेवल के गिर गी थे यह लोग कि घे लोग कि и्मारे उपर ने इतना देवाफ कल दिया पैसा लोग materials nurses ठीक है हर एक जगे पर हमने contribute किया अब यह लिस्ट अगर आप पढ़ोगे ना इससे आप अंदाजा लगा लो कि हमने कितना contribute किया हमारे 35 टकाग of the cotton production सा जो इंडिया प्रड्यूस करता था वह इनके जो कपड़े हैं उसको मैंने उसको बनाने में लग गए भाई कितना हम contribute कर रहे हमने हमारे इस contribution में से 24,500 इंडियन सोल्जर्स तो मर गए 24,500 लोग तो गायल हो गए 12,000 तो गाया भी हो गए कितने तो prisoners of war बन गए इसके अलबाब materials का contribution देखे तो भी यह लोग बोलते हैं कि हमने कुछ contribution नहीं किया अब सवाल यह है कि अंग्रेजों ने इस contribution का हमें क्या जवाब दिया इन्हों से कुछ हमें नहीं दिया बस हमसे लेके गए उल्टा इन्होंने यूएस को यह मना लिया कि इंडिया के अंदर कुछ भी नहीं हुआ है जबकि इंडिया के अंदर इस Winston Churchill के policies के वज़े से 30 लाख लोग मर गए 1943-44 में बंगाल फैमाइन के वज़े से जब इसने सारे products इंडिया से reroute करके उन war के जगाओं पर भिजवाई यूरोप में इंडिया में भुक मरी छा गई और इतने लोग मर गए उस time पे भी यह व्यक्ति बोलता है world war 2 खतम होने के बाद USA को इंडिया का कुछ लॉस नहीं हुआ है इंडिया में कुछ crisis नहीं आया है उल्टा इसने इंडिया को फोर्स कर दिया कि भाई तुम 24 मिलियन डॉलर वर्ल्ड रिहाबिलिटेशन फंड में दो कि मतलब world war 2 से जो नुक्सान हुआ है उसमें 24 मिलियन डॉलर्स दो बाई क्या बात कर रहे है यह तुम इसके अलावा इन्होंने इंडिया से ही military ammunitions military aircraft बनवा के नए नए अपने घर लेके चले गए यह लोग ब्रिटन में हमारे पैसे से बनवा के तो यह इन्होंने हमें बदले में दिया मृत्यू नुक्सान बेज़ती और कोई इस्जत नहीं कोई मेडल्स नहीं मेडल्स दिये लेकिन कुछ लोगों को दिये वाई इन सब चीजों का जो हमने कॉंट्रिब्यूट कर रहे है उसका क्या तो यह चीज के उपर बाते करना बहुत जरूरी है कि क्या इंडिया कि का इंडिया के बगेर वर्ल्ड वार टू हार चाता है झाल